इस वीडियो में हम बात करेंगे Google और Bing Search Engines की आ, उनकी हिस्ट्री की। आ, वैसे तो इनकी हिस्ट्री बहुत लंबी है, ये कुछ आ, दो दहाइयों से Google एग्जिस्ट करता है, लेकिन बहुत थोड़ी सी मुख्तसर सी हिस्ट्री कुछ मेन पॉइंट्स मैं आपको बताना चाहूँगा ताकि आप लोगों को आइडिया हो कि कैसे ये कंपनी स्टार्ट हुई और कहाँ तक ये पहुँची। सो, Google का आइडिया जब स्टार्ट हुआ, बेसिकली ये दो फाउंडर्स लैरी पेज और सर्गे ब्रिन एक दूसरे से यूनिवर्सिटी में मिले और वहाँ से ये अच्छे दोस्त बन गए और उन्होंने फिर एक कंपनी लॉन्च की। लेकिन जब ये दोस्त बन गए, इनको अपनी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट देख के एहसास हुआ कि स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट्स में कहाँ कहाँ लिंक जाते हैं ये तो हमें पता चल जाता है, लेकिन स्टैनफोर्ड वेबसाइट को कितनी वेबसाइटें लिंक कर रही हैं ये हमें पता नहीं चलता। तो कोई ऐसा सर्च इंजन होना चाहिए कि वो ये बता सके कि इस वेबसाइट को कितनी वेबसाइटें लिंक कर रही हैं ताकि हम उसको ढूंढ सकें, उसको देख सकें। इस इस बुनियादी आइडिया से ये बात स्टार्ट हुई और उन्होंने मिलकर एक सर्च इंजन लॉन्च किया जो कि उन्नीस सौ छियानवे में बैकरब के नाम से लॉन्च हुआ और बाद में इन्होंने इसका नाम बैकरब से Google रख दिया। Google बेसिकली एक मैथमेटिक्स में एक वर्ड है गूगल के नाम से, जिसका मतलब यह है ये एक नंबर को रिप्रेजेंट करता है जिसमें एक लगाने के बाद सौ दफ़ा ज़ीरो लगाने हैं या सिफ़र लगाने हैं, तो ये पूरे नंबर को Google के नाम से कैलकुलेट किया जाता है। उसके नाम को प्ले करते हुए, उसके साथ खेलते हुए इन्होंने अपना नाम ये रखा और उन्नीस सौ सतानवे में इसकी Google dot com register domain first time register हुई, लेकिन एक साल बाद इन्होंने एज अ कंपनी रजिस्टर करवाया ख़ुद को और तकरीबन उन्नीस सौ अठानवे में ही सितंबर में इन्होंने Google as a search engine launch कर दिया। जब वेबसाइट लॉन्च हुई, Google के लैरी जो फाउंडर्स हैं लैरी पेज और सर्जी ब्रिन ने इसको बेचने की कोशिश की। वो ना सिर्फ याहू के पास गए बल्कि वो अल्टा विस्टा और जो कि उस वक्त एक अच्छा सर्च इंजन था और एक साइट के पास भी गए। यहाँ तक कि वो seven lakh fifty thousand dollar पे बिकने के लिए वो रेडी थे, लेकिन किसी ना किसी तरह से एक साइट के सीईओ ने आके डील कैंसिल कर दी। जब उनका कुछ भी ना बना तो उन्होंने एक छोटे से ऑफिस से स्टार्ट किया कि किस तरह आ, आ, उन्होंने कहा कि जब चूँकि बिक नहीं रही तो उन्होंने इसको एज अ कंपनी लॉन्च किया और उस पर काम शुरू किया। ये वो एक फ़ोटो है जो आ, पिछले आ, जो इनकी अर्ली टीम जो कि Google की बुनियादी शुरू में जो मेंबर्स थे, ये उस टीम का एक हिस्सा है जो कि आज इस दुनिया के एक तरह से सबसे बड़ी कंपनी के बीच में हैं या कोई लोग छोड़ गए हैं। अच्छा 2005 में जैसे ही हमने पहले डिस्कस किया कि Google ने वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स लॉन्च किए हैं, इसी तरह से 2005 में Google ने एंड्रॉयड लॉन्च किया, Google मैप्स लॉन्च किया, Google एनालिटिक्स लॉन्च किया। तो ये वो प्रोडक्ट्स थी जो Google लॉन्च करता गया। फिर 2006 में यूट्यूब लॉन्च हुआ, फिर 2008 में Google क्रोम लॉन्च हुआ, फिर Google प्लस लॉन्च किया उन्होंने 2011 में, और करते करते वो डिफरेंट प्रोडक्ट डिफरेंट औकात में वो लॉन्च करते गए। और आज यानी कि लास्ट ईयर 2017 में Google का जो टोटल रेवेन्यू था वो एक सौ एक सौ नौ बिलियन डॉलर का था। और अब तक ये सबसे बड़ी इंटरनेट कंपनी बन चुकी है, जो कि सिर्फ इंटरनेट नहीं बल्कि डिफरेंट प्रोडक्ट डिफरेंट डोमेन्स में भी अब पेनिट्रेट कर रही है। जो दूसरा बड़ा सर्च इंजन है आ, वो Bing है, जो माइक्रोसॉफ्ट की प्रोडक्ट है। आ, जैसे हमने बात की कि सर्च इंजन ऑलमोस्ट सब एक ही पैटर्न पे वेबसाइट्स को रैंक करते हैं और उसके बाद उसको इंडेक्स करते हैं, लेकिन हम चूँकि Google को ज़्यादा फोकस करते हैं, उसकी वजह ये है कि Google ज़्यादा माना जाता है और क्लाइंट्स भी जब हमें पैसे देते हैं या हमसे रिक्वेस्ट करते हैं तो वो Google के ऊपर रिजल्ट्स एक्सपेक्ट करते हैं। वो अगर आप उनको Bing पे दिखा भी दें तो वो शायद एक्सेप्ट ना करें। तो Bing लेकिन फिर भी आ, एक मार्केट शेयर रखता है, Bing की भी एक इम्पॉर्टेंस है। तो Bing search engine जब लॉन्च हुआ, इससे पहले M S N search engine, M S N के नाम से सर्च इंजन एग्जिस्ट करता था, जो बाद में लाइव, विंडोज़ लाइव के नाम से मशहूर हुआ, फिर लाइव सर्च हुआ, लेकिन उन्होंने बाद में जून 2006 में उन्होंने, सॉरी जून 2009 में उन्होंने इसका नाम Bing रख दिया और Bing को एक नई प्रोडक्ट के तौर पे उन्होंने लॉन्च किया। 2012 में उन्होंने याहू के साथ मर्जर करके याहू की सर्च ऑन कर ली। याहू सर्च इंजन अब as a search engine primarily नहीं एग्जिस्ट करता। Bing ज़्यादातर याहू की सर्च पावर करता है और इस वक्त Bing का जो है शेयर मार्केट में तकरीबन 20.9 परसेंट कैलकुलेट किया जाता है, जो कि यूएसए में फिगर्स हैं। बाकी जगह पे इसकी फिगर्स नहीं है, लेकिन फिर भी Bing एक दूसरा बड़ा सर्च इंजन माना जाता है। अगर आप सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के पर्सपेक्टिव से देखें तो Google नंबर वन पे है और Bing नंबर टू पे है, और दोनों ही ऑलमोस्ट बेहतर हैं क्योंकि अल्टीमेटली हमें ट्रैफिक चाहिए। हम जब अब सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन की बात करेंगे इस कोर्स में, हम ऑलमोस्ट फोकस हमारा ज़्यादा Google के ऊपर होगा, लेकिन हम कोशिश करेंगे जहाँ पर ज़रूरत पड़ी वहाँ पर हम Bing को भी इंक्लूड करें।